NAGLWADI प्रेम त्रिकोण में हत्या, प्रेमी व प्रेमिका के बीच आए अन्य प्रेमी को प्रेमी युगल ने दोस्त की मदद से उतारा था मौत के घाट। SENDHWA एसडीओपी ने किया अंधे कत्ल का खुलासा। ग्राम कमोदवाड़ा में कुएँ में युवक की लाश मिलने के मामले का पुलिस ने खुलासा किया है। मामले का खुलासा करते हुए SENDHWA एसडीओपी मनोहर सिंह बारिया ने बताया कि पाँच तारीख को ताराबाई ने अपने पति की गुमशुदगी NAGLWADI थाने पर दर्ज करवाई थी। उसके बाद नौ तारीख को ग्राम कमोदवाड़ा में कुएँ में युवक की लाश मिली थी, जिस पर मर्ग कायम कर जांच की गई। जांच में पाया गया कि मृतक युवक गुलाब गांव की संगीता बाई से प्यार करता था और माधव भी संगीता से प्यार करता था। संगीता द्वारा माधव ने युवक को फोन करके बुलवाया और माधव के दोस्त राजू के साथ माधव व संगीता ने युवक की हत्या कर दी। राजू ने युवक के हाथ पकड़े और माधव ने पत्थर मारकर हत्या की और उसके बाद रतन के कुएँ में डाल दिया। पुलिस ने तीनों आरोपियों को गिरफ्तार किया है। संगीता के पूर्व प्रेमी माधव व उसके दोस्त के साथ प्रेमी की हत्या की गई। तीनों गिरफ्तार हैं। पुलिस ने अंधे कत्ल का खुलासा किया है, जिसमें पुलिसकर्मियों के साथ ही साइबर सेल का सराहनीय योगदान रहा।
ने चार तारीख को उसके पति के गुमने की रिपोर्ट थाना NAGLWADI पे पाँच तारीख को की गई थी कि उसका पति शाम को चार तारीख से लापता है, जिसके आधार पर फिर उसकी डेड बॉडी नौ तारीख को कुएँ में देखी गई, जिसके आधार पर फिर मर्ग थाना NAGLWADI में आठ आब्लिक इक्कीस कायम किया गया, एक सौ चौहत्तर जाफो के तहत कार्रवाई की गई, जिसमें जांच में फिर ये पाया गया कि संगीता है वो उससे प्यार करती थी और माधव भी संगीता से प्यार करता था। संगीता द्वारा माधव को बोल के बुलवाया गया फोन करके कि तू इसको बुलवा ले। फिर ये माधव ने अपने दोस्त राजू जमरा उसको भी बुलवाया इन प्लान संगीता के माध्यम से फोन करके, और माधव राजू तीनों ने मिलके उसको इसने राजू ने उसके हाथ पकड़े और माधव ने उसको पत्थर से मुंह पे और आंतरिक शरीर के अंगों पर चोट पहुंचाई, जिसके बाद फिर उसको रतन के खेत पे डाल दिया गया था। और जो आरोपी वो पहले का है, वो तीन चार साल से उसका अफेयर है आरोपी।
आरोपी।
तो उसमें ये कहा कि तू किसी और से प्यार करेगी तो उसका हसर यही होगा, ऐसा उसको बताया गया, और मैं ही तेरे से प्यार करता हूँ, तू किसी और को ना बुलाए, ऐसा।
इन्होंने प्लान करके इसलिए प्रेमिका ने अपने पूर्व प्रेमी के साथ मिल
पूर्व प्रेमी के उसके हत्या की गई, जिसके आधार पर थाना NAGLWADI में तीन सौ दो, दो सौ एक के तहत आईपीसी के तहत एफआईआर दर्ज की गई।
सर सर तीनों आरोपी गिरफ्तार हैं?
तीनों आरोपी गिरफ्तार हो गए।
BARWANI, अब बगैर मास्क नजर आने वालों पर होगी कार्रवाई। कलेक्टर ने टीम का किया गठन, स्कूल संचालकों को भी दिया नोटिस। बच्चे अगर बगैर मास्क स्कूल आए तो होगी प्रबंधन पर कार्रवाई। महाराष्ट्र में बढ़ते कोरोना मरीजों की संख्या के बाद अब जिले में भी प्रशासन नींद से जागा है। अभी तक जहां हर तरफ सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ती दिखाई दी, लोग बगैर मास्क के नजर आते थे, वहीं आज कलेक्टर शिवराज सिंह वर्मा ने निर्देश जारी कर टीमों का गठन कर दिया है, जिसके बाद कल से जहां स्कूलों में बगैर मास्क बच्चे नजर आने पर जहां प्रबंधन पर कार्रवाई की जाएगी, वहीं गठित टीमें भी कल से सर्चिंग कर बगैर मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन न करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करते नजर आएगी। आज कलेक्टर शिवराज सिंह वर्मा ने मीडिया से चर्चा में साफ संकेत दे दिए हैं कि कल से अब किसी प्रकार की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। साथ ही आमजन से अपील भी की है कि लोग सोशल डिस्टेंस का पालन करें, शासन की गाइडलाइन का पालन करें और कोरोना से बचें।